सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मेरा नाम है रिपु दमन सिंह, मैंने बीटेक करा रखा है फ्रॉम IIT Guwahati. आज का वीडियो आपके फेवरेट टॉपिक पे बनाने वाले हैं कि कैसे आप कॉलेज में अर्निंग कर सकते हैं। इवन अगर आप कॉलेज में नहीं हैं उससे पहले भी आप ये चीज़ अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन मेरा मानना है कि भाई अगर आप जेई दे रहे हो तो जेई पे फोकस करो, अर्निंग तो चलती रहती है। क्योंकि मैं भी इन सब में लग गया था एलेवेंथ क्लास में, ठीक है, तो उसके चक्कर में थोड़ी पढ़ाई चौपट हो गई थी और फिर मुझे आपको पता ही है कि ड्रॉप लेना पड़ गया था, ठीक है। तो अगर आप अभी इलेवन ट्वेल्थ में हो तो पढ़ाई पे ही फोकस करो और हाँ फ्री टाइम में ज़रूर कर सकते हो, ठीक है। फ्री टाइम में you can give it a try. और कॉलेज में जा रहे हो तो ये ज़रूर से ट्राई करना। और मैं आपको बताऊंगा कैसे मैंने हन क्या बोलते हैं वन मिलियन रुपीस कमाए थे अपने सेकेंड ईयर में, सेकेंड ईयर में कॉलेज में, ठीक है। तो उसका राज पिटारा भी खोलेंगे और मल्टीपल वेज बताऊंगा जिसके थ्रू आप अर्न कर सकते हो, ठीक है। और इतना टफ भी नहीं है अर्न करना, ठीक है। हाँ मतलब इतना ईजी भी नहीं है, इतना टफ भी नहीं है, मिड है, ठीक है। जितना ज़्यादा पैसा आप कमाना चाहते हो उतना टफ होता जाएगा, ये तो आपको मानना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो विदाउट टाइम वेस्ट करें, ठीक है। सबसे पहले तो मल्टीपल वेज हैं, जो भी मल्टीपल वेज होंगे सब मैं इस वीडियो में डिस्कस कर दूंगा, कैसे क्या करना है वही बता दूं। कुछ मिथ्स हैं जो बस्ट करेंगे क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि गलत मिस इन्फॉर्मेशन भी रहती है मार्केट में, ठीक है। और आपको ये फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बना सकता है और अपनी आप इवन फीस भी पे कर सकते हैं कॉलेज की, या फिर अपना खर्चा साइड का निकाल सकते हैं। जैसे अगर आपको कुछ खरीदना हो तो आपको सोचना नहीं पड़े कि भैया पैसा खर्च होगा, ठीक है। और सवाल मेरे से लोग ये पूछते हैं कि सिर्फ आईआईटी वाले ऐसा कर सकते हैं, तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, किसी भी कॉलेज के स्टूडेंट कर सकते हैं, विदाउट कॉलेज जाने वाले तक अर्न कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मत सोचो कि अगर आप आई I T N हो, सोलह लाख में से सोलह हज़ार की पहले रैंक लानी पड़ेगी तभी आप कमा सकते हो, तो ये बिल्कुल ही मिथ है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे जो कॉमन वे है सबसे जो अर्न करने का वो है फ्रीलैंसिंग, ठीक है। फ्रीलैंसिंग बोलते तो सब है, कैसे करनी है, क्या होता है, ये किसी को नहीं पता, ठीक है। आधे लोगों को तो नहीं पता, ठीक है। पहली बात तो इसमें एज सच ऐसा कुछ इन्वेस्टमेंट नहीं लगता। हाँ आप लगाने को तो लगा सकते हो, बट जितनी भी फ्रीलैंसिंग हमने करी है हमने तो कोई इन्वेस्टमेंट नहीं लगाया, तो ठीक है। तो आपको अपनी तरफ से कुछ भी रुपए नहीं लगाने, हाँ लेकिन आपको कुछ प्री रिक्वेस्टिक जो चीज़ें हैं वो चाहिए होंगी, ठीक है, वो मैं आपको बता दूँ। सबसे पहले तो आपको एक स्किल डेवलप करना पड़ेगा, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रीलैंसिंग में। विदाउट स्किल डेवलप करे कुछ नहीं हो सकता है, याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्किल डेवलपमेंट, ठीक है। इसके बिना आपका फ्रीलैंसिंग स्टार्ट ही नहीं हो सकता, चाहे आप कुछ भी कर लो। अगर आपको ऐसा लगे कि आप फ्रीलैंस कर सकते हो विदाउट स्किल डेवलपमेंट तो नॉट पॉसिबल, ठीक है। अब ये स्किल क्या हो सकता है, वीडियो एडिटिंग हो सकता है, फोटोग्राफी हो सकता है, या फोटो एडिटिंग हो सकता है, वेब डेवलपमेंट हो सकता है, कम्युनिकेशन, या फिर अगर आपकी आवाज़ अच्छी है तो आप उसको तक फ्रीलैंस में बेच सकते हो, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, ये नहीं है, मल्टीपल है, ठीक है। तो कोई भी स्किल पकड़ो जो आपको लगता है कि हाँ यार मैं इस चीज़ को बेच सकता हूँ, तो बस उस पर आपको डेवलप करना है, ठीक है। स्किल डेवलप करना है इज़ द फर्स्ट स्टेप, ठीक है।
और इसमें एक और चीज़ बताता हूँ, अगर आपको थ्री डी या एनिमेशन वगैरह आता है तो इसमें काफ़ी ज़्यादा स्कोप है आपको, मैं पहले ही बता रहा हूँ, ठीक है। वैसे अभी ए आई वी आई आ रहा आ रहा है तो मतलब कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, लेकिन वही है अगर आप क्वालिटी प्रोवाइड कर रहे हो तो पॉसिबल है चीज़ें, ठीक है। अब बात है आपको याद रखना है अपने जो स्किल है आपके अच्छे से डेवलप होने चाहिए, आपको काम आना चाहिए, ठीक है। बी और बेस्ट, ठीक है, वरना पैसा नहीं मिलेगा, ठीक है। आपको या थोड़ा बहुत पोर्टफोलियो या फिर प्रोजेक्ट अपना बनाना पड़ेगा, विदाउट उसके पॉसिबल नहीं है, ठीक है। पोर्टफोलियो कैसे बनाओगे, जैसे कोई भी आपने थ्री डी चीज़ डिज़ाइन करी, जैसे मैंने एक थ्री डी स्वॉर्ड बनाई, ठीक है, तो मैं उसको अपना पोर्टफोलियो में दिखा सकता हूँ, ठीक है। ऐसी मैंने कुछ अपना फोटोग्राफी करी थी, एडिटिंग कर सकता हूँ, वीडियो एडिटिंग के एग्जांपल दे सकता हूँ, वेब डेवलपमेंट की साइट के एग्जांपल, ठीक है। ये सब हो सकता है, आपका पोर्टफोलियो बन जाएगा, ठीक है। ये आपको देने हैं, ठीक है। और स्टार्ट आप ये भी कर सकते हो किसी मतलब जैसे अपने सीनियर के लिए काम कर दिया, फिर किसी के लिए फ्री में स्टार्ट कर दिया, मतलब प्रोजेक्ट लेने के लिए आपने बस फ्री में काम कर दिया, किसी यूट्यूबर की वीडियो एडिट कर दी फ्री में, ठीक है, जो थोड़ा फेमस हो, ठीक है, तो उससे आप बता सकते हो ना कि ये वीडियो मैंने एडिट करी थी, आप उससे डिस्क्रिप्शन में लिखवा लेना, जैसे आप मेरे को बोल रहे हो कि भैया मैं आपकी वीडियो एडिट कर दूंगा फ्री में, ठीक है, तो एक जैसे मेरे को बहुत लोगों ने बोला कि भैया मैं आपकी वीडियो एडिट कर दूंगा, आप बस मेरा नाम लिख देना, तो ऐसे लोग करते हैं, ठीक है। पहले फ्री में आपको स्टार्ट करना पड़ेगा, देन आप पेड की तरफ मूव कर सकते हो, ठीक है। मेरे हिसाब से video editing is one of the best skill जो अभी आप सीख सकते हो ईजिली, और इसको अप्लाई करना है, मोनेटाइज करना बहुत ही ईजी होता है। कोई कोर्स आपको देखने की ज़रूरत भी नहीं है, यूट्यूब से आप आराम से सीख सकते हो। बस हाँ, इसमें एक चीज़ आपको जो लगेगी, आपका लैपटॉप थोड़ा बेटर साइड पे होना चाहिए, जैसे गेमिंग वगैरह होगा तो बेटर रहेगा। इसलिए मैंने आपको बोला था कि गेमिंग लैपटॉप ही लेना है आपको, क्योंकि बाकी चीज़ें अर्निंग की कैपेबिलिटी ये सब ओपन अप हो जाती हैं, ठीक है। और किधर करना है फ्रीलांस, देखो आप या तो मैनुअली क्लाइंट ढूंढ सकते हैं, ठीक है, आप सबको मेल करो, जैसे यू अगर आपको थंबनेल डिज़ाइन करना आता है या वीडियो एडिटिंग आती है तो आप यूट्यूब पे गए और सबके जो भी छोटे मोटे यूट्यूबर्स होते हैं ना मिड वाले, ठीक है, जिनके दस से बीस हज़ार सब्सक्राइबर हो गए हैं, तो उनको आप मेल कर सकते हो। देखो आप सौ को मेल करोगे तो हो सकता है एक दो या मतलब दस लोग ही रिप्लाई करें, बट हाँ जो रिप्लाई करेंगे हो सकता है आपको पे करने को तैयार हो जाएं, ठीक है। एक तो ये तरीका है आपको, नहीं तो दूसरा तरीका होता है कि आप डिफरेंट तरह की साइट्स यूज़ कर सकते हो। फ्रीलांसिंग की साइट्स होती हैं जैसे फिवर वगैरह हो गई, ठीक है, आप बस गूगल पे डाल दो फ्रीलांसिंग साइट फिवर वगैरह, ये आप यूट्यूब पे सर्च कर लेना, बहुत सारी साइट आपको मिल जाएंगी। वहाँ पे आप अपना पोर्टफोलियो वगैरह डाल दीजिए बस, and you are good to go. आपको सामने से क्लाइंट आएंगे, अगर आपकी रेटिंग अच्छी होगी तो आपको पेमेंट वगैरह भी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सब ऐसे चलता है। तो freelancing is one of the most common way जो आज स्टूडेंट्स कमाते हैं, ठीक है। बस आपको एक स्किल डेवलप करना पड़ेगा पहले, ये इंपॉर्टेंट है। विदाउट स्किल के आप नहीं कमा सकते। अगर आपको कुछ चीज़ आती है तो आप उसे कमोडिफाई कर सकते हैं और आपको आराम से पैसा मिल सकता है। चलिए अब आते हैं दूसरी चीज़ की ओर, इसे बोलते हैं ड्रॉप सर्विसिंग। अगर आपको स्किल ही नहीं आता फिर भी अगर आपको कमाना है तो drop servicing is the best option. But इसमें एक दिक्कत भी है, ये भी मैं अभी बताऊंगा। सुनने में अच्छा लगता है ना, लोग बता देते हैं ये ऐसे कमा लो ऐसे कमा लो, ये नहीं बताते कि भैया इसमें दिक्कतें क्या हैं, मैं अब आपको दिक्कतें बताने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो इसमें कोई इन्वेस्टमेंट नहीं लगता, जैसे कि ऊपर अभी अपन ने बताया था फ्रीलांसिंग में भी। क्या होता क्या है ड्रॉप सर्विसिंग, मान लेते हैं कि आप पे कोई क्लाइंट आया, ठीक है, बिल्कुल फ्रीलांसिंग जैसी मानो, आपने फेवर पे अकाउंट बना रखा है, उस पर आपको क्लाइंट आ गया, उन्होंने कहा कि हम आपको दो हज़ार रुपये देंगे, ठीक है, और हमको एक थ्री डी वीडियो बनानी है, थ्री डी या फिर एनिमेटेड वीडियो बनानी है, ठीक है, एनिमेटेड वीडियो कुछ दस सेकेंड की मान लेते हैं, ठीक है। वो कह रहे हैं कि हम आपको दो हज़ार रुपये देंगे, तो आपने कहा लाओ दो, ठीक है, आपने रख लिया पैसा, बट आपको आता ही नहीं है थ्री डी वीडियो एनिमेट करना, तो अब आप क्या करोगे, हज़ार रुपये दोगे एक बंदे को जो प्रो है, कहोगे कि यार दस सेकंड का वीडियो बनाना है, तू ये ले हज़ार रुपये पकड़, तुम्हें को वीडियो बना दो। ये बंदा आपको बना के देगा वीडियो, ठीक है, आपने इसको हज़ार पे करे, क्लाइंट ने आपको दो हज़ार पे करे, तो आपको फ़ायदा कितना हुआ, हज़ार रुपये का, ठीक है। इसमें आपका कोई स्किल नहीं जाता, इसमें बस निगोशिएशन स्किल्स हैं आपके और कुछ भी नहीं। आपसे आपको बस क्लाइंट से ज़्यादा पैसे निकलवाने हैं और जो अब जिसके थ्रू काम करवाओगे इसको आपको बस बार्गेन करके नीचे रखना है, तो जितना कर पाओगे उतना आपका प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। ये कोविड के टाइम बहुत फेमस था, मतलब ये चीज़ बहुत हुई है, अंधाधुंध हुई है, ठीक है। बट अब ये मार्केट में भी कंपटीशन आ गया है, क्योंकि लोगों को पता चल गया है ना लोग ऐसे कर रहे हैं। अब क्लाइंट भी चालाक हो गए हैं, क्लाइंट अब डायरेक्ट इनके पास ही जाते हैं, ना कि ये बीच में एक्स्ट्रा डबल क्यों पे करे ये बंदा, सही बात है कि नहीं। तो दिक्कत यही है कि कर तो आप सकते हो, लेकिन इतना फीजेबल नहीं रहा है आज के मामले, आज के ज़माने में, ठीक है। तो मैं तो यही कहूँगा फ्रीलांसिंग ही चूज़ करना, ड्रॉप सर्विसिंग का मॉडल इतना मुझे कुछ खास लग नहीं रहा आजकल। करने वाले तो कर रहे हैं, लेकिन वही है वो एक्सपर्ट हैं, तुम मत ट्राई करो, ठीक है। अब बात आती है नेक्स्ट चीज़, यूट्यूब। यूट्यूब यूट्यूब से भी आप कमा सकते हैं ज़ीरो इन्वेस्टमेंट के थ्रू, बिल्कुल सही। बट आपको एक चीज़ माननी पड़ेगी, पेमेंट यूट्यूब से लेना बहुत टफ है, इवन महीनों लग जाते हैं, मंथ्स, ठीक है, और आपको मेहनत करनी पड़ेगी डेली, तब जाके रिजल्ट आएगा। कंपटीशन भी आजकल यूट्यूब पे बहुत बढ़ गया है, क्वालिटी आपको प्रोवाइड करनी पड़ेगी, ग्रोथ कभी कभार स्लो होती है, ज़रूरी नहीं है कि आपने वीडियो डाली तो आपकी वीडियो चली जाएगी, तुक्का सा मान लो, ठीक है, बहुत ज़्यादा दिक्कत है। जितनी ज़्यादा वीडियो एडिटिंग आएगी आपको उतना ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका चैनल चल जाएगा, ठीक है। या फिर आपका कोई नीच ऐसा हो, जैसे मेरा जेई वाला नीच है, क्योंकि मैंने जेई एडवांस निकाला है इसलिए लोग मेरे को देखते हैं, वरना अगर मेरे मेंस भी नहीं निकला होता तो मैं जेई की वीडियो बनाता कोई मैं देखता, घंटा नहीं देखता कोई, सीधी बात है, ठीक है। तो वही है, अगर आपको एक चीज़ नहीं पता तो मैं बता दूं, यूट्यूब पे ice YouTube is like iceberg, जो आप ऊपर वीडियोस देखते हो ना, जो आपके रिकमेंडेशन में आता है, वो बस वही वीडियोस हैं जो आपको रिकमेंड हो रही हैं। बाकी major chunk of YouTube videos तो इधर है समुंदर के नीचे, जो आपको रिकमेंड भी नहीं होता, ठीक है। तो भाई बहुत कंपटीशन है यूट्यूब पे भी। हाँ, यूट्यूब के थ्रू मैंने दस लाख रुपए कमाए थे, क्योंकि मेरा गेमिंग चैनल था। गेमिंग चैनल पे आप कमा सकते हैं, जैसे फ्री फायर हो गया, पबजी हो गया, इन सबसे आप कमा सकते हैं बीस हज़ार से एक लाख मंथली ईजिली, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बट वही है, स्लो ग्रोथ होगा, आपको थोड़ी बहुत एडिटिंग आनी चाहिए, आपको गेम खेलना आना चाहिए, या फिर आपको टिप्स एंड ट्रिक्स देना आना चाहिए। गेम में भी आपकी स्पेशलिटी होनी चाहिए, याद रखिए, तभी आप कमा पाएंगे। जो मैंने कमाया था गेमिंग के थ्रू ही कमाया था।
अब बात करते हैं क्या मैंने सिर्फ गेमिंग के थ्रू ही कमाए? नहीं, और भी मैंने तरीके हैं जो मैंने कमाए हैं। इन्वेस्टमेंट के थ्रू, आप इन्वेस्टमेंट के थ्रू भी पैसे को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ये काइंड ऑफ ये है कि पैसा पैसा बनाता है, ठीक है, पैसे से पैसा बनता है, सिंपल प्रोसेस है ये, ठीक है। अगर आपके मैं आपको दस रुपये दूँ, ठीक है, तो दस रुपये आप खर्च कर दोगे, लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं उन्हें इन्वेस्ट कर देते हैं, हो सकता है दस का पंद्रह रुपये बना दे, ठीक है। तो इसी फंडे पे काम करता है इन्वेस्टमेंट। इसके लिए आपको देखो पैसा तो चाहिए होगा, इन्वेस्ट कैसे करोगे वरना, अगर है ही नहीं तो तुम कैसे इन्वेस्ट करोगे, ठीक है। स्टॉक मार्केट में कर सकते हो, बट वही है रिस्क आता है स्टॉक मार्केट के साथ। तो वही अगर आपने स्मार्ट एनालिसिस है, आपको थोड़ा स्टॉक मार्केट का आइडिया है, देन आप पैसा बना सकते हैं, जैसा कि मैंने बनाया हुआ है। देख लीजिए दो साल में आई गॉट फिफ्टी वन या फिफ्टी टू परसेंट का रिटर्न, ठीक है। और ये स्मार्टली इन्वेस्ट करने का तरीका है, ठीक है। तो लगभग कितना हो गया, थ्री हंड्रेड के पर ईयर, ठीक है। बट वही बात है कि मेरा जो इन्वेस्टेड अमाउंट है वो भी अच्छा खासा था, ठीक है, तभी मेरे को मिला है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। गुड अमाउंट में अगर आप करोगे तभी आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, ट्रेडिंग। ट्रेडिंग क्या होता है? ट्रेडिंग भी kind of a stock market का ही मान लो। इसमें आपको बस स्टॉक या कमोडिटीज या फिर कुछ भी हो सकता है, ऑप्शन ट्रेडिंग वगैरह है, उसी के जैसा है, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड ही मानो। इन शॉर्ट ट्रेडिंग को समझाने के लिए तो अलग से ही मुझे वीडियो बनानी पड़ेगी, ठीक है। रिस्की इसमें भी होता है, याद रखिए जो नाइन्टी परसेंट ट्रेडर्स हैं ना वो लॉस ही बनाते हैं, लॉस, समझ रहे हो? हेलो, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्मार्टली याद रखो आपको इन्वेस्ट करना है तभी आप कर पाओगे, ठीक है। और इसकी बुक्स वुक्स भी आती हैं, ये सब आपको मतलब रीड करना पड़ेगा तभी आपका होगा। और वाई टी पे देखो, यूट्यूब पे आजकल बहुत लोग उल्लू बना रहे हैं, पता है आपको? जो भी वीडियोस डाल रहे हैं मोस्टली खुद तो लॉस बनाते ही हैं, आपको भी लॉस पकड़ा देंगे, ठीक है। तो ये भी रिस्की है। अब याद रखिए स्टार्टअप, स्टार्टअप ये वन ऑफ द टफेस्ट चीज़ है। अगर आपका स्टार्टअप चल गया ना मार्केट में, मैं बता रहा हूँ आसानी से आप करोड़पति बन जाओगे। इसके लिए आपको एक टीम चाहिए होगी, एक बढ़िया आइडिया होना चाहिए, इकोनॉमिक्स का बेसिक आइडिया प्लस फंडिंग चाहिए होगी। लेकिन ये वन ऑफ द टफेस्ट चीज़ है जो आप कर सकते हो, ठीक है। ट्राई ज़रूर करिएगा स्टार्टअप का, हमने भी करा था, बात अलग है फेल हो जाए, बट ट्राई ज़रूर करना, मज़ा आता है। अगर चल गया तो भाई करोड़पति हो जाओगे आप। फिर आप इसी वीडियो पे आओगे, कहोगे मुझे याद है कि मैंने ये वीडियो देखी थी, आज मैं करोड़पति इसी वीडियो की वजह से हूँ, ठीक है। तो बस कॉलेज में अर्न करना इतना टफ भी नहीं है, कर सकते हो आप, आपके पास मल्टीपल सोर्स और वो हैं चीज़ें। बस जो मैंने बताया इस वीडियो में ध्यान रखिए, मैंने थोड़ा ब्रीफ में ही बताया, अगर आपको थोड़ा और डिटेल में चाहिए होगा तो मैं विद टाइम बना दूंगा। चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching, bye bye.